चुडैल और भगत बाबा रात को सरिता की मा उसके कमरे में आती हैं तो देखती हैं कि सरिता एक कोने में खड़ी होकर दिवार को घूर रही है उनको ये सब अजीब लगा उन्होंने सरिता को अपने पास बुलाया और सोने के लिए कहा कुछ दिनों तक सरिता अचीब अचीब हरकते करने लगी लेकिन किसी ने उसकी हरकतों पर ध्यार नहीं दिया एक रात जब सब सो रहे थे तब सरिता के दादा जिनका निधन कुछ साल पहले ही हो चुका था वह सरिता की मा के कमरे में गए और एक डंडे से सरिता की मा के हाथ पर हलके से मारा और कहा कि सरिता की मा की आँखे खूले उन्होंने इधर उधर देखा तो कुछ दिखाई नहीं दिया उन्हें लगा शायद ये उनका वहम होगा और वो फिर से सो गई फिर कुछ देर बाद सरीता के दादा ने जोर से सरीता की मा के हाथ पर डंडे से मारा वो एकदम से उठ गई और देखा कि सामने दादा जी खड़े गे और उन्हें बोल रहे हैं कि सरीता की हालत चाकर देख और वो ये कह कर गायम हो गए सरीता की मा घबरा गए और अपने पती को उठाया और उन्हीं सारी बाद बताए दोनों भाग कर सरीता के कमरे में गए और देखा कि सरीता बैट पर पड़ी हुई है उसके हाथ पैर अख़ने हुए हैं और मूग खुला हुआ है ये देखकर दोनों घबढा गए और उन्होंने आसपास के कुछ लोगों को इकठा किया और उसे एक भगत के पास ले गए भगत के पास ले जाकर सरीता को भगत के सामने बैठा दिया गया भगत ने सरीता की दरब देखा और कहा इस पर गंदी चुडैल का साया है जो इसकी बालों की खुश्पू से इसके पीछे पढ़ गई है यह बात सुनकर उसके माबाब खबरा गए और भगत से अपनी बेटी को ठीक करने के लिए कहने लगे भगत बोला कि इसे कुछ नहीं होगा, मैं सब भी कर दूँगा तभी भगत ने मंत्र पढ़ना शुरू किया, लेकिन इस मंत्र का सरिता पर कोई असर नहीं भगत ने फिर से कोशिश की और मंत्र तंत्र पढ़े, लेकिन कुछ फर्क नहीं पढ़ रहा ठक हार कर भगत ने सरिता की तरव गुस्से से देख और कहा कान है तू और इसे क्यों नहीं छोड़ रही तभी सरिता के शरीर से एक आवाज आई अगर तू जानना चाता है कि कौन हूँ मैं तो कल रात नदी किनारे आ जाना और मुझे बांगने के लिए जो तेरे बसकी है वो ले आना ये कहकर सरिता बेहोश हो अगली राद भगत नदी किनारे जाता है और वहाँ जाकर देखता है कि सरिता वही खड़ी है बाबा को आते देख कर सरिता मुस्कुराती है और कहती है आ गया तू दिखा मुझे अपने मंत्र तंत्र की शक्ती और बांद ले मुझे भगत ने बहुत कोशिश दी बहुत से तंत्र मंत्र पढ़े लेकिन कोई फरक नहीं पढ़ा सरिता उसको देख कर हस्ती रही ठकहार कर भगत ने कहा कान है तू? तू कोई भूत या चुड़ाल तो नहीं है तू कोई ओर ही है सरिता कहती है एक बार फिर से कोशिश कर भगत कोशिश करता रहा और कुछ देर बाद उसे सब समझा क्या वो कहता है हाँ, मैं समझ गया तू कौन है? तू जिन है क्योंकि मेरी शक्तियों को काटने की किसी आत्मा या भूत प्रेथ में शक्ति नहीं है सरिता कहती है समझ गया तो बोल मेरे साथ मंत्रों से खेलेगा देखते हैं तुझ भी जादा शक्ति है या मुझ में भगत ने कहा मैं तुझ से नहीं डरता लेकिन तू लड़की के अंदर है लड़की से बाहर आ और अपना असली रूप दिखा तब तुझे अपनी शक्तिया दिखाता हूँ भगत की बातों में आकर जिन सरिता के शरीर से बाहर आ गया और जैसे ही जिन बाहर आया भगत ने अपनी शक्तियों से बाहर रहा जिन थैरान रह गया और बोला यह क्या किया तूने भगत ने कहा तुझे क्या लगा, मुझे कुछ नहीं पता था, कि तू कौन है, मैं सब जानता था, लेकिन इसलिए कुछ नहीं किया, कि तू इस लड़की के शरीर के अंदर था, अगर मैं तुझे निकालता, तो तू इस लड़की को तकलीफ देता यह सुनकर जिन हैरान रह गया और अपनी आजादी की भीक मां में लगा, जिन की बात सुनकर भगत ने कहा मैं तुझे छोड़ दूँगा, लेकिन मुझे तेरी मदद चाहिए, जिस दिन तेरी मदद से मेरे सारे काम हो जाएंगे, उस दिन मैं तुझे आजाद कर दूँगा, मैं तुझे वचन देता हूँ यह बात सुनकर जिन कहता है बाल, मैं तेरी क्या मदद करूँ तब भगत कहता है इस लड़की के उपर जिस चुड़ेल का साया है, उसे खतम कर तो जिन कहता है मैं इसका उपाए बताता हूँ जिन एक ताबीज निकालता है और कहता है इस ताबीज को इस लड़की को पहना देना, लेकिन याद रहे इस तावीज को पहनना जरूरी है लेकिन किसी के मरने पर या किसी के पैदा होने पर ये तावीज घर के मंदिर में रखा जाए और वापस आकर नहा धोकर इस तावीज को पहने और जब इसकी शादी हो तब अपने पती के कमरे में जाने से पहले तावीज को उतार कर मंदिर में रख दे और अगली सुभर नहां दो कर फिर्टे पहने अगर ये ऐसा करेगी तो इसे कुछ नहीं होगा भगत वह तावीज लड़की को पहनाता है जिससे उस लड़की के अंदर का साया भस्म हो जाता है और वह ठीक हो जाती है कुछ महिनों बाद सरीता की शादी हो जाती है विदाई के समय जब वह सबसे गले मिल रही होती है तब ही उसका तावीज वहीं गिर जाता है अपने ससुराल पहुच कर सरिता को पडोस के घर में किसी रस्म के लिए लाया जाता है और उसे एक कमरे में बैठा दिया जाता है सरिता को वहीं बैठाने के बाद सभी लोग रस्म की तयारी में लग जाते है कुछ देर बाद सरिता को उसके पती के कमरे में भेजा जाता है उसका पती उसका गुंगट उठाने ही वाला होता है तभी सरिता बोलती है मेरा गुंगट मत उठा उसकी आवाज बदली हुई थी और वो गुर्रा रही थी तभी उसका पती बहुत डर जाता है और कहता है कान है तू तभी सरीता अपना गर्वा उठाती है और उसका चेहरा बदला हुआ होता है और उसके आँखे काले और नीले रंग ही होती है और वो अपने पती से कहती है अगर तुमने मेरे पास आने की भी कोशिश की, तो मैं अपने पती और घरवालों को बुला लूँगी तभी उसका पती बहुत डर जाता है और कहता है कौन है तेरा पती, तेरी शादी तो मुझसे हुई है तभी सरिता कहती है, तेरी पड़ो उसके घर में रहती हूँ मैं, मेरा पती भी वही है और इस तरह वह सभी अपने घरवालों के नाम बताती है यह सुनकर उसका पती हैरान हो जाता है क्योंकि सरिता कभी भी उस तरफ नहीं आई हुई थी तो उसको सबके नाम क्या से पता चले सरिता के सस्रॉाल वाले उसके घरवालों को फोन करते हैं और सारी बात उसके घरवालों को बताते हैं सरिता के घरवालों को समझते देड़ नहीं लगती कि फिर से उसके उपर किसी का साया आ गया है और वह भगत के पास जाते हैं और सारी कहानी बताते हैं भगत जिन को बुलाता है और उसे कहता है उस लड़की को ठीक कर दे जिन कहता है मैं अब इसमें कुछ नहीं कर सकता मैं बस एक ही बार ठीक कर सकता था यह सुनकर भगत कहता है ठीक है लेकिन इतना काम कर कि बस तू दो दिनों के लिए उसकी रक्षा कर क्योंकि मैं दो दिनों तक पूझा पाट करूँगा और उसके बाद मैं तुझे आजाद कर दूँगा जिन भगत की बात मान लेता है और दो दिनों तक सरीता की रक्षा करता है दो दिन बाद भगत सरीता के ससुराल पहुचता है और सरीता को बिठा कर उसके चारो तरव गोला बनाता है और अपनी पूचा पाट शुरू कर देता है शरीर के अंदर रुहानी ताकत को बुलाता है और उससे पूचता है वह क्यों इस लड़की के साथ है? वह रुहानी ताकत आती है और कहती है यह मेरे कमरे में बैटी हुई थी जहां मैंने फांसी लगा कर आत्मत्या की थी इसकी हल्दी की खुश्पु ने मुझे इसकी और कीच लिया तक से मैं इसके साथ हूँ भगत रुखानी ताकत को जाने के लिए कहते हैं और वह जाने से मरा करते थी और कहते हैं कि मैं इसे अपने साथ लेकर जाओगा जो करना है करने या कहकर वह वहाँ से चली जाती है और भगत के बुलाने पर भी नहीं आती भगत ने कहा इससे काबू कर पाना मुश्किल है, जब तक वै आएगी नहीं, तब तक मैं उसे पकड नहीं पाऊंगा सब लोग परिशान हो जाते हैं तभी जिन भगत से कहता है तूने मुझे आजाद किया, इसलिए मैं एक बार और तेरी मदद करूँगा और इसका उपाई भी बताता हूँ जिन भगत को उपाई बताता है जब वै चुडैल इस लड़की के शरीर में आएगी, तब मैं उसके जाने का रास्ता रोक लूँगा तब तू आना और अपने मंत्रों की शक्ती से बांध लेना भगत जिन की बात मान लेता है अगले देन जब वै चुडैल सरीता के शरीर में आती है तब भगत आता है और अपने मंत्रों से उसे काबू करने लगता है चुडैल बहां से भागने की कोशिश करती है लेकिन जिन उसका रास्ता रोक लेता है और भगत का काम आसान हो जाता है क्योंकि वह चुडैल सरीता का शरीर छोड़कर बहार आ जाती है और कहीं भाग भी नहीं सकती है भगत एक ताबीज सरिता को पहनाता है और उसके बाद उस चुड़ैल को मंत्रों की शक्तियों से बांग देता है सरिता के ठीक होने के बाद भगत सरिता को चेतावनी देता है ताबीज को खुद से कभी अलग ना करे क्योंकि ऐसी रुहानी ताकते हर जगह मौजूद है जो कभी भी उसको खानी पहुचा सकती है दोस्तों सरिता अब दो बच्चों की मा है और वो अपना जीवत हजी कुशिव्यतीत कर रही है पताबीज अभी भी सरिता की गले में